देखिए एक question, this box is twice heavier than that box, ये बॉक्स उससे दो गुना भारी है। You are half older than my friend, तुम मेरे दोस्त से आधी उम्र के हो, मतलब जितने मेरे उम्र की दोस्त दोस्त की उम्र है उससे तुम्हारी उम्र आधी है। अब देखो इसमें पता है क्या बच्चों, आप देखेंगे हमने यहाँ पर कंपेरेटिव डिग्री के एडजेक्टिव्स लिखे हैं, जैसे हमने हैवियर लिखा है, कंपेरेटिव डिग्री का एडजेक्टिव, ओल्डर लिखा है, और इन एडजेक्टिव से पहले हमने यहाँ पर ट्वाइस और यहाँ पर हाफ लिखा है। ठीक है, ट्वाइस का मतलब है टू टाइम्स, दो गुना, हाफ का मतलब है वन बाई टू टाइम्स, आधा। तो ये जो हमने ट्वाइस और हाफ लिखे हैं, इनका यूज हम कब करते हैं? जब हमें किसी एक सर्टेन नंबर का या सर्टेन अमाउंट का मल्टीप्लिकेशन करना हो। ठीक है, अब यहाँ पर आपको समझना ये है कि जो हम हैवियर लिख रहे हैं ये कंपेरेटिव डिग्री है, ओल्डर लिख रहे हैं कंपेरेटिव डिग्री है। कंपेरेटिव डिग्रीज जो होती हैं वो एक रेंज को रेफर करती हैं, वो किसी सर्टेन डिग्री को, किसी सर्टेन अमाउंट को रिप्रेजेंट नहीं करती। ये बात जो मैंने आपसे कही है, हो सकता है आप ना समझ पाए हो कि मैंने क्या कह दिया, इसको एग्जाम्पल की मदद से समझ लेते हैं। देखिए, मान लो कोई एक पर्सन है ए, एक कोई पर्सन है बी, या ए बी ना लिख के ऐसे लिख देते हैं। मान लीजिए एक पर्सन है पर्सन वन और एक पर्सन है पर्सन टू, तो ये दो पर्सन है। इनमें से मान लेते हैं जो पर्सन वन है इसकी एज है 25 साल, ठीक। अब पर्सन टू की एज है 26 साल, तो हम कहेंगे पर्सन टू इज ओल्डर। मान लेते हैं पर्सन टू की एज 26 साल नहीं है, 36 साल है, तब भी हम कहेंगे ओल्डर। अगर 46 साल है, ठीक है, 56 साल है, मतलब कितनी भी है उससे मतलब नहीं है, 66 ईयर्स है, तो भी हम उसको ओल्डर ही कहेंगे। तो आप समझ रहे हैं यहाँ पर हो क्या रहा है कि ओल्डर जो है वो एक ओपन रेंज की डिग्री है, ओपन रेंज है। ओल्डर का मतलब है 25 से ज्यादा है। अब 25 से ज्यादा कितना भी हो सकता है, 26 हो सकता है, 56 हो सकता है, 106 हो सकता है, 76 हो सकता है, कितना भी हो सकता है। तो अगर कंपेरेटिव डिग्री किसी एक सर्टेन डिग्री को, किसी एक सर्टेन पॉइंट को रेफर नहीं कर रही है, तो हमने टू टाइम्स किसका किया भाई? यहाँ पे हमने ट्वाइस लिखा, ट्वाइस का मतलब आपने दो गुना किया, टू टाइम्स किया। गुड मॉर्निंग बच्चे, तो आपने टू टाइम्स किया किसका? कोई एक सर्टेन नंबर होगा उसी का तो आप दो गुना करोगे, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास में कोई सर्टेन नंबर है ही नहीं तो आप दो गुना किसका कर रहे हो? कंपेरेटिव डिग्रीज जो होती हैं वो एक रेंज ऑफ डिग्री को रिप्रेजेंट करती हैं, वो किसी सर्टेन नंबर या अमाउंट को, उनकी मतलब डेफिनेट वैल्यू नहीं होती, ये बात ध्यान रखनी है। वो ओपन रेंज होती है, डेफिनेट वैल्यू नहीं होती। तो अगर वो डेफिनेट वैल्यू नहीं होती तो हमने टू टाइम्स किया कैसे? तो ये जो हमने लिख रखा है ना, ये बोलने में हो सकता है अच्छा लग रहा हो, लग भी रहा है, ठीक है, लेकिन ये लॉजिकली गलत है।
उसी तरीके से ये हाफ ओल्डर भी गलत है। तो अब हम इन्हें कैसे सही करें? तो इसके लिए एक तरीका तो ये है कि आप हाफ और ट्वाइस को हटाई दो, लिखो ही मत, सीधे लिख दो you are older than my friend, ऐसे कुछ लिख दो। नहीं तो अगर हाफ और ट्वाइस को आपको यूज करना है तो इनके साथ कंपेरेटिव डिग्री मत लिखो, इनके साथ आप सिमिली वाले स्ट्रक्चर लिखा करो। ऐसे लिखो एज हैवी एज, ठीक है, एज ओल्ड एज। अब एज हैवी एज और एज ओल्ड एज का मतलब क्या हुआ? मान लो जैसे पी जो है, पर्सन वन जो है ये 25 साल का है, तो अगर हम कहते हैं you are half as old as my friend, तो इसका मतलब ये जो 25 साल है उसी का आधा, ये ध्यान रखना है। तो ट्वाइस है, हाफ है, थ्राइस है, ठीक है, इनके साथ में हमें कंपेरेटिव डिग्रीज नहीं यूज करनी चाहिए, इनके साथ में एज वाले स्ट्रक्चर्स यूज करने चाहिए। ये हमें यहाँ से सीखना था। जैसे हम लिख दें कहीं पर thrice bigger, this park is thrice bigger than that park, तो ये गलत है। तो हमें इसको लिखना चाहिए थ्राइस या three times as big as. तो जो हमने थ्राइस बिगर लिखा ये गलत है और थ्राइस एज बिग एज लिखा ये सही है। तो हाफ है, ट्वाइस है, थ्राइस है, ये जो मल्टीप्लिकेशन को रेफर करने वाले वर्ड्स होते हैं इनके साथ में हमेशा कोई डेफिनेट वैल्यू का ही वर्ड लिखा करो जिसका हम मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन कर पाएँ। कंपेरेटिव डिग्री कोई डेफिनेट वैल्यू को रिप्रेजेंट नहीं करती, वो एक रेंज ऑफ वैल्यूज़ को रिप्रेजेंट करती हैं, उसका हम मल्टीप्लिकेशन डिवीजन नहीं कर सकते जब तक हमें पता ना चले कि वो एग्जैक्ट नंबर या फिगर क्या है जिसका हम मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन कर रहे हैं। तो ट्वाइस, हाफ, थ्राइस के साथ में ऐसे लिखा करो। ये जो आपके सामने लिखा है ना बच्चे question, you should watch it, it is a worth watching movie. देखिए हमने यहाँ पर एक, एक हमने यहाँ पर नाउन लिखा है मूवी और उसके लिए हमने एक डिटर्मिनर लिखा है ए, हमने लिखा है it is a movie. What kind of movie is it, ये बताने के लिए हमने एक एडजेक्टिव लिखा है वर्थ, ठीक है। हाउ मच वर्थ, कितना वर्थ, ये बताने के लिए हमने एक वर्ड लिखा है वॉचिंग। सॉरी, अब ये जो हमने वॉचिंग लिखा है ये एक्चुअली है तो जेरेंड, लेकिन यहाँ पे ये एडजेक्टिव का मॉडिफायर है, इसीलिए हम इसको एडवर्ब कहेंगे। तो ये जो हमने चार वर्ड लिखे हैं, ये चार वर्ड्स एक नाउन फ्रेज हैं। ये जो चार वर्ड हैं ये एक नाउन फ्रेज है।
इस नाउन फ्रेज में एक डिटर्मिनर है ए, एक मेन नाउन है मूवी, और वर्थ और वॉचिंग है। वर्थ जो है वो वॉचिंग का डिस्क्रिप्शन है, ठीक है, और वॉचिंग जो है वो सॉरी वर्थ जो है वो मूवी का डिस्क्रिप्शन है, वॉचिंग जो है वर्थ का डिस्क्रिप्शन है। एक बार सभी लोग समझ लेंगे फिर से। अब वर्थ वॉचिंग मूवी में मूवी मेन नाउन है, ए जो है वो उसका डिटर्मिनर है, आर्टिकल डिटर्मिनर होते हैं, ठीक है। अब हमने लिखा a movie, what kind of movie, ये बताने के लिए हमने एक वर्ड लिखा वर्थ। वर्थ है एडजेक्टिव, तो ये जो वर्थ हमने एडजेक्टिव लिखा है ना, ठीक, ये वर्थ जो हमने एडजेक्टिव लिखा है बच्चे, ये डिस्क्रिप्शन है मूवी नाउन का। हाउ मच वर्थ, कितना वर्थ है ये मूवी, ये बताने के लिए हमने वॉचिंग लिखा है। तो वर्थ जो है एडजेक्टिव उसको डिस्क्राइब कर रहा है वॉचिंग। तो वॉचिंग वैसे तो जेरेंड है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म जो नाउन का काम कर रही है, लेकिन चूंकि यहाँ पे एडजेक्टिव के मॉडिफायर के तरीके से यूज हुआ है तो हम इसको एडवर्ब कह देंगे। तो आप देख, और ए जो है वो डिटर्मिनर है, तो ये ऐसे हमारा सेंटेंस हो गया। अब हमें यहाँ पर एक चीज़ समझनी है छोटी सी, कि जब कभी हम कोई ऐसी फ्रेज लिखें जिसमें दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स एक दूसरे को मॉडिफाई डिस्क्राइब कर रहे हो, ठीक है, तो उनका ओरिएंटेशन ऑफ डिस्क्रिप्शन जो है वो कॉमन होना चाहिए। कॉमन होने का मतलब है कि वो इस तरीके से कुछ होना चाहिए कि जैसे मान लीजिए हमने, यहाँ लिख देता हूँ, मान लो ये एक, मान लो ये ए है और ये बी है और ये सी है, और ये एक दूसरे को मॉडिफाई कर रहे हैं। तो या तो ये ऐसे होना चाहिए कि ए बी को डिस्क्राइब करे, ए बी को डिस्क्राइब करे और बी सी को डिस्क्राइब करे, या फिर सी बी को डिस्क्राइब करे और बी ए को डिस्क्राइब करे। मतलब इनका डिस्क्रिप्शन का ओरिएंटेशन कॉमन हो। या फिर क्या तरीका हो सकता है, अगर इसके अलावा आप कुछ सोचो, वो गलत होगा जो भी सोचो। मान लो आप ऐसा सोचो कि ए जो है वो बी को डिस्क्राइब कर दे और बी सी को डिस्क्राइब, नहीं, ऐसा सोचो कि ए सी को डिस्क्राइब कर दे और सी बी को डिस्क्राइब कर दे, या सी ए को डिस्क्राइब कर दे, ए बी को डिस्क्राइब कर दे, तो ये सब गलत है। अब यहाँ पे देखो ये जो हमने लिखा ना वर्थ वॉचिंग मूवी, ये गलत है। क्यों? क्योंकि जो जिसका मॉडिफायर है, जो जिसका डिस्क्रिप्शन है ना, वो उसके पास होना चाहिए। अब इसमें जो वर्थ है ये डिस्क्रिप्शन मूवी नाउन का है, तो ये मूवी नाउन के पास होना चाहिए, पहले हो या बाद में हो। लेकिन हमने जिस तरीके से लिख रखा है तो वर्थ और मूवी के बीच में ये वॉचिंग वर्ड आ गया, तो ये गलत तरीके से हमने इसको लिख रखा है। अब हमें इसको सही करना चाहिए। चलो अभी इसको सही करेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी बात मैं आपको और समझा देता हूँ। मैंने एक एग्जाम्पल लिखा बच्चों, मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल लिखा कि lives at the mentioned above address, जैसे हमने ये क्वेश्चन लिखा, ठीक, तो इसमें आप देखेंगे यहाँ पर कि जो एड्रेस है ये नाउन है, मेन नाउन है, द जो है वो डिटर्मिनर है। मेंशन्ड और अबव में जो मेंशन्ड है ये एडजेक्टिव है, डिस्क्राइब करने के लिए एड्रेस को लिखा गया। जैसे हमने कहा he lives at the address, what which address mentioned, where mentioned, ये बताने के लिए हमने लिख दिया अबव, तो अबव एडवर्ब है। तो ये इसे डिस्क्राइब कर रहा है और ये इसे डिस्क्राइब कर रहा है, तो ये भी उसी तरीके की मिस्टेक हो गई जैसे ऊपर है, तो ये गलत है। अब हम इसे कैसे सही करें, ठीक है, तो सही करने के हमारे पास दो तरीके हैं। एक तरीका है कि हम लिख दें the above mentioned address, the above mentioned address, एक तरीका तो हम ऐसे लिख सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है कि हम लिख दें द एड्रेस मेंशन्ड अबव, मतलब इनमें से कोई एक तरीका हम यूज करें। देखो होगा क्या, जब हम लिखेंगे द अबव मेंशन्ड एड्रेस, तो अबव जो है वो मेंशन्ड को, मेंशन्ड जो है वो एड्रेस को डिस्क्राइब करेगा, तो या तो ये तरीका सही है, या फिर हम लिखें द एड्रेस मेंशन्ड अबव, तो इसमें क्या है, एड्रेस को मेंशन्ड डिस्क्राइब करेगा, ठीक है, और मेंशन्ड को अबव डिस्क्राइब करेगा, तो भी ये सही है। तो कुल मिला के द मेंशन्ड अबव एड्रेस गलत है, उसको हम या तो द अबव मेंशन्ड एड्रेस या the mentioned, the address mentioned above ऐसे लिख के सही कर सकते हैं, सही हो जाएगा। अब जब ये बात आप यहाँ से समझ जाओगे तो यही बात आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। आपके दिमाग में यही बात आनी चाहिए कि इसको भी फिर हम ऐसे सही कर सकते हैं कि या तो हम लिख दें, मतलब ये तो गलत है ही, खैर ये तो गलत है, इसको तो हटा ही दो। अब हमारे दिमाग में क्या आएगा कि हम इसको कैसे सही करें, तो एक तरीका हमें लगेगा कि हम ऐसे लिख दें, अब वॉचिंग वर्थ मूवी, ठीक है, कि हम ऐसे लिख दें वॉचिंग वर्थ मूवी। दूसरा तरीका हमें लगेगा कि हम ऐसे लिख दें अ मूवी वर्थ वॉचिंग। अब इन दोनों तरीकों से लिखने पे होगा क्या कि अगर हम ऐसे लिखेंगे अब वॉचिंग वर्थ मूवी, तो वॉचिंग वर्थ को अब वर्थ मूवी को डिस्क्राइब करेगा। अगर हम ऐसे लिखेंगे मूवी वर्थ वॉचिंग, तो वॉचिंग वर्थ को और ये इसको डिस्क्राइब करेगा। तो हमें लगेगा कि जैसे यहाँ पे ये दोनों सही हो गए वैसे वहां पर भी दोनों सही हो गए। लेकिन अब ध्यान देने वाली बात है, ये दोनों सही नहीं है।
इनमें से केवल ये वाला सही है, ये वाला गलत है। अब मूवी वर्थ वॉचिंग सही है, ठीक है, अब वॉचिंग वर्थ मूवी गलत है। अब इससे हमें क्या सीखना है, इससे हमें ये सीखना है कि जो वर्थ वर्ड होता है इसके साथ में जो भी हम वर्ड लिखते हैं वो उसकी वैल्यू को रेफर करता है। जैसे हमने देखो, सारे बच्चों को बात समझनी है कि हमने कह दिया इट इज़ वर्थ। मान लो हमने एक, मैं यहाँ पे एग्जांपल ऐसे छोटा सा लिख रहा हूँ, मान लो मैंने लिखा इट इज़ वर्थ, मान लो मैंने लिखा इट इज़ वर्थ, तो हमारे दिमाग में हमेशा एक क्वेश्चन आएगा what it is worth, then what is worth. तो वर्थ जो एडजेक्टिव होता है, देखिए जैसे एडजेक्टिव्स होते हैं तो एडजेक्टिव किसी न किसी ह्यूमन क्वालिटी का डिस्क्रिप्शन होते हैं। वर्थ जो होता है वो एडजेक्टिव ऑफ वैल्यू होता है, वैल्यू का एडजेक्टिव होता है। जैसे ओल्ड है, यंग है, ये एज के एडजेक्टिव्स हैं, हैवी है, मास का एडजेक्टिव है। उसी तरीके से वर्थ जो है वो वैल्यू का एडजेक्टिव है। तो अगर कोई पर्सन कहते हैं इट इज वर्थ, तो हमारे दिमाग में तुरंत आएगा व्हाट, व्हाट इज वर्थ। भाई वर्थ है तो कितना, क्या वैल्यू है इसकी, वर्थ है तो इसका मतलब इसकी वैल्यू है। अब क्या है वैल्यू वो हमें तुरंत जानना पड़ेगा। तो वर्थ वर्ड जो हम बिना इसके कॉम्प्लीमेंट के नहीं यूज करते। तो अगर हम ऐसे लिखेंगे इट इज वर्थ, तो हमें इसके बाद में बताना भी पड़ेगा कि व्हाट वर्थ, तो इसके साथ में इसका कॉम्प्लीमेंट लिखना पड़ेगा, वो इसके बाद ही आएगा, पहले नहीं आएगा। कुछ भी लिख दो, इट इज वर्थ रुपीज फाइव थाउजेंड, तो ये जो रुपीज फाइव थाउजेंड है ना, ये वर्थ का मॉडिफायर है, वर्थ एडजेक्टिव है, वर्थ की वैल्यू जो है वो रुपीज फाइव थाउजेंड है। तो वर्थ एडजेक्टिव को डिस्क्राइब करने के लिए जो भी हम वर्ड लिखते हैं वो हमेशा वर्थ के बाद लिखे जाते हैं, पहले नहीं लिखे जाते। अगर बाद में लिखे जाते हैं, पहले नहीं लिखे जाते, तो इसका मतलब समझ में आया? तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो हमने वर्थ से पहले वॉचिंग लिखा है ये गलत है, वॉचिंग वर्थ के बाद ही आएगा। अब जब हमने यहाँ पे वॉचिंग को वर्थ के बाद लिखा था तो ये वर्थ और नाउन के बीच में हो गया था, इसलिए गलत हो गया, तो वो वाला आंसर सही है, अ मूवी वर्थ वॉचिंग। कहने का मतलब अगर हम कभी भी वर्थ के साथ में जेरंड लिखकर उसे किसी नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए यूज करेंगे तो इसको हमेशा नाउन के बाद लिखना है, पहले नहीं। ठीक, देखो हमने लिखा a worth reading poem, a worth visiting place, ठीक है, तो ये गलत है, इन्हें हमें लिखना पड़ेगा a poem worth reading, a place worth visiting, तब ये सही होंगे।
ठीक है, it is a worth reading poem, तो ये गलत है, लिखो it is a poem worth reading. The Taj Mahal is a building worth seeing, ठीक है, his advice is worth following, it is a piece of advice worth following. तो ये सबको ध्यान रखना, तो वर्थ को लेकर ये जो यूजेस हैं ये ध्यान रखेंगे। देखो ये जो हमारा सेंटेंस है बच्चों, इसमें हमने एक एडजेक्टिव लिखा है ओल्ड, और इससे पहले हमने एक एडवर्ब लिखा है एनफ, ठीक। और यहाँ पर एक हमने इन्फिनिटिव फ्रेज लिखी है। ये इन्फिनिटिव फ्रेज जो हमने लिखी है एक तरीके से रिजल्ट को रेफर कर रही है, ठीक। थोड़ा सा दिमाग लगाओ और मुझे ये बताओ कि to take his own decision हमने जो इन्फिनिटिव फ्रेज लिखी है वो किसका रिजल्ट एक्सप्रेस कर रही है, ओल्ड एडजेक्टिव का या ओल्ड एडजेक्टिव की डिग्री एनफ का। ओल्ड जो है वो एडजेक्टिव ऑफ एज है, ठीक है, अभी हम बात भी कर रहे थे। और जो एनफ है वो एडवर्ब ऑफ डिग्री है। एनफ क्या है, एडवर्ब ऑफ डिग्री है, जो यहाँ पर एडजेक्टिव ओल्ड की डिग्री को रेफर कर रहा है कि वो कितना ओल्ड है। हैज गॉट हमारी लिंकिंग वर्ब है, हैज गॉट जो है वो लिंकिंग वर्ब है, कमल सब्जेक्ट है। अब थोड़ा सोच समझ के बताओ कि जो to take his own decisions हमने इन्फिनिटिव फ्रेज लिखी है, ये इन्फिनिटिव फ्रेज रिजल्ट है। रिजल्ट किसका है ये, एडजेक्टिव का या एडजेक्टिव की डिग्री का? हाँ, डिग्री का, कि वो इतना ओल्ड है कि अपने डिसीजन खुद ले सकता है। तो ये जो इन्फिनिटिव फ्रेज हमने लिखी वो एडजेक्टिव के लिए, एडजेक्टिव के एडवर्ब के लिए यूज हुई है। तो जैसा हमने पिछली क्लास में पढ़ा था वही बात हमें ध्यान रखनी है कि अगर ये इन्फिनिटिव फ्रेज इस एडजेक्टिव को नहीं, एडजेक्टिव की डिग्री का रिजल्ट शो कर रही है तो इसको बाद में लिखो। तो हमें यहाँ पे लिखना चाहिए Kamal has got old enough to take his own decision. अब ये सही हो गया, ठीक है। तो हमने एनफ को लिख दिया कहाँ, ओल्ड के बाद में। अब यहाँ से हम सभी लोग ये बात ध्यान रख सकते हैं कि अगर कभी भी हम एनफ को यूज करें किसी एडजेक्टिव या एडवर्ब के लिए तो हमेशा इसको उसके बाद लिखा करो। अब इस सेंटेंस में बात समझना थोड़ा आसान है। क्यों आसान है? क्योंकि हमने एक इन्फिनिटिव फ्रेज लिख रखी है जो कि डिग्री को, डिग्री के रिजल्ट को रेफर कर रही है, तो उसको देखकर हमें तुरंत समझ में आ जाता है कि भाई ये जो इन्फिनिटिव फ्रेज हमने लिखी है ये हमने इसी एडवर्ब ऑफ डिग्री के लिए यूज की है, तो उस एडवर्ब को डिग्री को उठा के आप बाद में लिख दो। लेकिन अगर मान लो ये इन्फिनिटिव फ्रेज ना लिखी होती तब भी आपको एनफ बाद में ही लिखना पड़ता। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर मान लो ये सेंटेंस केवल इतना होता Kamal has got enough old, तब भी आपको एनफ बाद में ही लिखना पड़ता। एनफ को हमेशा लिखा करो उन एडजेक्टिव एडवर्ब्स के बाद में जिन्हें ये डिस्क्राइब करता है। एक एग्जांपल और देख लेते हैं। मान लो हमने एक एग्जांपल लिखा, ठीक है, तो देखिए ये जो क्लियरली है ये एडवर्ब है, वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है, कैन नॉट सी वर्ब है, ठीक है, आई सब्जेक्ट है। तो ये जो क्लियरली है ये एडवर्ब है, नाउ भी एडवर्ब है, वो एडवर्ब ऑफ टाइम है, वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। अब क्लियरली को डिस्क्राइब करने के लिए हमने एक एडवर्ब लिखा है एनफ, ठीक। तो जो तीन एडवर्ब्स हमने लिखे हैं, इन तीन में से दो एडवर्ब क्लियरली और नाउ वो वर्ब को डिस्क्राइब कर रहे हैं, और ये जो तीसरा एडवर्ब है एनफ, वो क्लियरली एडवर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। तो अगर हम एनफ को एज एन एडवर्ब यूज करें, जैसे यहाँ पर हमने इसको एडजेक्टिव के साथ यूज किया था, यहाँ एडवर्ब के साथ यूज किया। एडवर्ब जो होते हैं वो एडजेक्टिव को भी डिस्क्राइब कर सकते हैं, एडवर्ब को भी कर सकते हैं। तो एनफ को अगर हम एज एन एडवर्ब यूज करें तो इसको बाद में ही लिखा करो, चाहे एडजेक्टिव के साथ लिखें चाहे एडवर्ब के साथ लिखें। तो इसको लिखो I can not see clearly enough. है बच्चों, ये जो हमने एक्सपीरियंस लिखा है ये नाउन है, ये एडजेक्टिव नहीं है ना एडवर्ब है। तो जब हम नाउन के साथ में एनफ को लिखेंगे तो हम इसे एडवर्ब नहीं कह सकते। डोंट हैव वर्ब है, वी सब्जेक्ट है। तो एनफ वर्ड को अगर हम नाउन्स के साथ लिखें तो ये डिटर्मिनर होता है। तो सारे बच्चों को बात ध्यान रखनी है कि एनफ डिटर्मिनर भी होता है, एडवर्ब भी होता है। जब हम इसे यूज करते हैं नाउन्स के साथ में तो ये डिटर्मिनर होता है। डिटर्मिनर्स हमेशा नाउन से पहले ही लिखे जाते हैं, तो ये सही है। लेकिन जब हम इसे यूज करते हैं एडजेक्टिव या एडवर्ब के साथ में तो फिर ये एडवर्ब होता है, तो ये बाद में लिखना होता है। तो डिटर्मिनर्स जो होते हैं वो हमेशा ही नाउन फ्रेज में सबसे पहले लिखे जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं कि हम एनफ को किसी भी वर्ड के साथ लिखेंगे तो एनफ उस वर्ड के बाद में लिख दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। एनफ को अगर हम एज एन एडवर्ब यूज करेंगे तो बाद में लिखना पड़ेगा, लेकिन एनफ को अगर हम एज ए डिटर्मिनर किसी नाउन के साथ में यूज कर लें तो क्यों करेंगे ऐसा, ठीक है। देखो दो एग्जाम्पल से और मैं समझा देता हूँ। Fourth, he has got enough confident, ठीक है। और fifth, he has got enough confidence. बताओ, he has got enough confident, he has got enough confidence, बताओ।
देखिए इसे हमें ऐसे समझना चाहिए, ये जो कॉन्फिडेंट वर्ड हमने लिखा है और कॉन्फिडेंस वर्ड लिखा है, कॉन्फिडेंस होता है नाउन, कॉन्फिडेंट होता है एडजेक्टिव। अगर हम कॉन्फिडेंट के साथ में एनफ लिखेंगे तो हम इसे कहेंगे एडवर्ब, अगर हम कॉन्फिडेंस के साथ में एनफ लिखेंगे तो हम इसे कहेंगे डिटर्मिनर। अगर एनफ डिटर्मिनर है तो इन नाउन से पहले ही लिखा जाएगा। तो ये जो हमने एनफ कॉन्फिडेंस लिखा ये सही है, जो एनफ कॉन्फिडेंट लिखा ये गलत है, इसको लिखे confident enough, he has got confident enough. तो ये इतनी छोटी सी बात हमें ध्यान रखनी है। एक दो एग्जाम्पल सही बात मैं और समझा देता हूँ। देखो जैसे हमने यहाँ पे लिखा, जैसे मान लो हमने यहाँ पे लिखा एनफ रिच और हमने लिखा एनफ मनी, हमने यहाँ पे लिखा एनफ स्ट्रॉन्ग और हमने लिखा यहाँ पे एनफ स्ट्रेंथ, यहाँ पर हमने लिखा एनफ, क्लियर, यहाँ पे हमने लिखा एनफ क्लैरिटी, यहाँ पर हमने लिखा एनफ स्वीट, यहाँ पर हमने लिखा एनफ शुगर। तो अब देखो है क्या, ये जो एनफ हमने लिखा है इधर, ये हमने लिखा है स्वीट, क्लियर और स्ट्रॉन्ग और रिच के साथ में, ये वर्ड्स एडजेक्टिव हैं, ये सारे एडजेक्टिव हैं, रिच भी एडजेक्टिव है, स्ट्रॉन्ग भी है, क्लियर भी है, स्वीट भी है। तो अगर हमने इनके साथ एनफ को लिखा तो ये एनफ एडवर्ब है। यहाँ पे जो हमने मनी, स्ट्रेंथ, क्लैरिटी, शुगर लिखा है, ये नाउन है, ठीक है। अगर हम नाउन के साथ में एनफ लिख रहे हैं तो ये डिटर्मिनर है। अब है क्या, अगर एनफ डिटर्मिनर है तो एज अ डिटर्मिनर तो नाउन से पहले ही लिखा जाएगा। तो यहाँ पे जो हमने एनफ लिखा है इन नाउन से पहले, ये सही है, एनफ शुगर सही है, एनफ क्लैरिटी सही है, एनफ स्ट्रेंथ सही है, एनफ मनी सही है। यहाँ जो एनफ हमने लिखा है एडजेक्टिव से पहले, ये गलत है। अगर आप एडजेक्टिव के साथ इसे लिखोगे तो ये एडवर्ब है, तो बाद में लिखो, तो लिखो sweet enough, clear enough, enough.